नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर स्वपनिल सागर जैन, निरामय होमियोपैथी के अपने इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूँ होमियोपैथिक मैडिशनल सिस्टम की एक ऐसी दवा के बारे में जिसका उपयोग पेट संबंधी लगबग हर बीमारी में किया जाता है खास तोर से IBS यानि की Irritable Bobble Syndrome, Ulcerative Colitis यानि की वो बीमारी जिसमें की मरीज की बड़ी आत में कहीं पे सूजन आ जाती है और उस सूजन के कारण उसे विभिन प्रगार के सिम्टम देखने को मिलते हैं और Dysentry यानि की पेचिश की समस्या होना पेचिश क्या होती है कि जब भी किसी व्यक्ति को लेटरिन के साथ म्यूकस निकलता है यानि की आउं आती है आउं के साथ बलड आता है यानि की खून निकलता है पतली चिकनी सी लेटरिन होती है उसके साथ उसको बलड निकलता है और आउं आती है इस कंडिशन को Dysentry कहा इस दवा का उप्योग होमियोपैथी के साथ साथ आयोरवेद में भी हजारों सालों से किया जाता रहा है। इतना तेज दर्द उसको नाभी के चारों ओर होने लगता है। वो चिकना होता है, चिपचिपा होता है, खून के साथ होता है, म्यूकस के साथ होता है, यानि कि आओं उसके साथ आती है। तब इन सारी समस्याओं में होलारीना एंटिडिसेंट्रिका बहुत ही अच्छा काम करती है। इसके साथ साथ जब इस तरह की समस्याओं व्यक्ति के शरीर में होती हैं, तो निश्चित रूप से पूरा पोशन ना मिल पाने के कारण उसके शरीर में emaciation होने लगता है। कि मरीज जो है वो दुबला पतला हो जाता है, उसका वजन कम होने लगता है, कुछ भी खाया पिया उसके शरीर को बिलकुल भी नहीं लगता है, यह particular IBS का symptom होता है, यह particular ulcerative colitis के symptom होते हैं, कि मरीज खाना खाने के बाद भी दुबला पतला ही रह जाता है, बार बार लेटर के लिए जाना पड़ता है, तो इन सारे symptoms में, जबकि मरीज को बहुत जादा कमजोरी आ रही है, बिलकुल भी उसको जो दर्द है वो नाभी के आसपास का सहन नहीं हो रहा है, गुदा में भी दर्द है, मलाशय में भी दर्द है, लेटरिन भी बार बार जाना पड़ रहा ह और खास तोर से खून आ रहा है लेटरिन में, यानि कि पेचिश की जो समस्या है, वो उसे हो रही है, मल के साथ साथ आओ निकल रही है, यानि कि म्यूकस निकल रहा है, फसूकर निकल रहा है, तब इन सारी conditions में, होलारीना, एंटी-डेसेंटर का, उसके लिए एक राममान और शदी के रूप में काम करती है, यदि हम इस मैडिसिन के डोज की बात करते हैं, तो इसका सबसे अच्छा जो है, वो मदर टिंचर माना जाता है, होमियोपैती में, होलारीना की बार्क से, उसका मदर टिंचर बनाया जाता है, और इस मदर टिंचर का उपयोग हम इन सारी समस्यावं में करते हैं तो इसके मदल टिंचर की 10-10 बूंद दिन में 3 बार आधे कप या एक कप पानी में मिला के लगातार 2-3 महीने तक लेना चाहिए इसके जो डोजेज है वो यही रखना चाहिए इसमें कोई परिवरता नहीं करना है 10 बूंद सुवे दसबून दुपहर में और दसबून शाम को आधे कप या एक कप पानी में मिला के पिया जा सकता है पानी आप जैसा लेना चाहें ठंडा ले सकते हैं गर्म ले सकते हैं गुनगोना ले सकते हैं चाहे वो आप यूज कर सकते हैं, आप दवा को हमेशा खाली पेट लें इस चीज का ध्यान रखें, यानि कि दवा खाने के लगबग एक गंटे पहले से एक घंटे बाद तक कुछ नहीं खाना है, इस चीज का ध्यान रखना है, तो सोबह तो आप इसको खाली पेट ले सकते ह दो पहर में खाना खाने के एक घंटे पहले ले लीजिए और शाम को खाना खाने के एक घंटे पहले ले लीजिए या फिर शाम को खाना खाने के दो तीन घंटे बाद ले लीजिए कोई इसमें दिक्कत नहीं होगी इस दवा को continue दो से तीन महीने उपयोग करना है ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ तीसरे इस चौथे दिन से इसका जो result है वो आपको अपने शरीर पे मिलने लगेगा खास तोर से IBS और ulcerative colitis के जो patient है वो तो इस दवा का आज से ही उपयोग करना शुरू कर सकते हैं क्योंकि कोई side effect नहीं है केबल जो dose बताएं है उनका ध्यान रखना है उसमें कोई alteration नहीं करना है यह जो दवा है यह आपको किसी भी homeopathic medical store पे बड़ी आसानी से मिल जाएगी holarina anti-decentrica इसका नाम है कुरुची के नाम से भी यह medical store पे मिलती है homeopathie वाले तो आप वहाँ से इसको ले सकते हैं आज के इस वीडियो में फिलाल इतना ही आगे के वीडियो में मैं आप से बात करूँगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी homeopathic दवाओं के बारे में तब तक के लिए जय हिंद जय भारत